आसकर 2022 में विल स्मित ने क्रिस रॉक को एक थप पर जड़ दिया क्योंकि वो उनकी वाइफ का मजाग बना रहे थे और अब इस पर सोफी चोधरी का रियाक्शन सामने आया है वो इस कॉंटिवोसी पर बात करती हुई सामने आई उन्होंने ये जरूर कहा है कि वो बायस नहीं लेकिन विल स्मित ने जो किया वो बिल्कुल भी ठीक नहीं था उन्हें अपने गुसे पर काबू रखना चाहिए था हम ये बात बहुत अच्छे समझते हैं कि किसी भी शक्स का चीज का मजाग बनाने से पहले एक लाइन ड्रॉ होनी बहुत जरूरी है क्रिस रॉक ने उस चीज का ध्यान नहीं रखा और अपनी वाइफ का मजाग बनता देख विल स्मित काबू नहीं रख पाए और जड़ दिया उन्होंने स्टेश पर जाकर थप पड़ लेकिन ये चीजे बिल्कुल भी ठीक नहीं होती जब हम किसी प्लाटफॉर्म पर होते हैं तो हमें कुछ चीजों का ध्यान रखना होता है गुस्ते पर काबू रखना होता है और इतनी डिगनिटी इतने सालों से वो मेंटेंग करते आए हैं इतनी बड़ी लेगिसी है विल स्मित की तो उनको इस तहां की कुछ हरकत करते दे कर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा है यानि की सोफी चोधरी ने सीधे तोर पर ये कहा है कि वो बाइस नहीं लेकिन विल स्मित का तरीका सही नहीं था क्रिस रॉक ने जो किया उसे अलग तरीके से भी वो हैंडल कर सकते थे